तो और भाइयों क्या हाल है दोस्तों, आपका भाई वापस लौट आया है फिर से आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं sam bahadur की मूवी के रिव्यू के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक देखना एंड उसके रिव्यू को पूरा सुनना। और दोस्तों अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि इसी तरह का मूवी का रिव्यू आपको देखने को मिलते रहे। दोस्तों बात करें एक्टर की, तो एक एक्टर को रोल निभाना बहुत ही मेहनत होता है और जब किसी नॉन फिक्शनल का हो तो दोस्तों ये मेहनत डबल हो जाता है, क्योंकि इसके शख्सियत के बारे में दुनिया को पता होता है। वो कैसे चलता था, वो कैसे बोलता था, वो कैसे खाता था, ये सबको पहले से पता होता है दोस्तों। और उस किरदार को पर्दे पर दिखाने के लिए मेहनत और ज़्यादा करनी पड़ती है। सो फ्रेंड्स, vicky kaushal की sam bahadur थिएटर के अंदर रिलीज्ड हो चुकी है और वो भी एनिमल के साथ क्रैश करते हुए, डर बिल्कुल भी नहीं है किसी को। और अगर हम लोग उस एनिमल मूवी को कॉन्टेक्स्ट में रखने की बात करें तो sam bahadur बिल्कुल ऑपोजिट है। Based on a real person, real incident, जिसको तुम अपनी फैमिली के साथ भी देख सकते हो। बट दोस्तों मूवी कैसी है? एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड, नो नॉनसेंस, बिल्कुल एक अच्छे आर्मी ऑफिसर की तरह। और दोस्तों इस बात का सेंस भी बनता है क्योंकि ये मूवी एक बायोपिक है। इसके अंदर अपने को वर तो देखने को मिलता ही है, लेकिन कुछ भी फ्लैशी नहीं। तो दोस्तों जो क्रिएट ऑफ फीलिंग है, और दोस्तों जब आप ये मूवी देख रहे होंगे ना तो आप लोगों को लगेगा कि आप एक्चुअल में उसी में प्रेजेंट हो। और दोस्तों इस फीलिंग के कारण एक इल्यूजन क्रिएट हो सकता है और आपको लगेगा कि आप इस मूवी में जो कुछ भी देख रहे हो वो 100% ट्रू है। बट ये पॉसिबल तो है नहीं, क्योंकि ये एक मूवी है जिसके अंदर हम लोग स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरी की पूरी स्टोरी फॉलो करते हैं। सैम मानेकशॉ की इंडिया के पहले फील्ड मार्शल है and he was a no ordinary man. Friends आप लोग ही सोच कर देखो कि देश के प्राइम मिनिस्टर खुद ही सामने से बुलाकर पूछते हैं, मेरी सत्ता तो नहीं पलटने वाले हो। आइडिया दिला देता है कि जिस कैरेक्टर को हम फॉलो कर रहे हैं वो क्या कर सकता है। ट्रुथ को एड्रेस करने वाले और बैटल फील्ड वाले जो सीन्स है ना वो बहुत ही गजब है। एकदम ऐसा लगता है जैसा कि ब्लड पंपिंग। लेकिन पूरी मूवी के अंदर दोस्तों वो जो थोड़ा-थोड़ा करके सेपरेट किया गया है ना, और ऑलमोस्ट उतने ही या थोड़ा कम क्वांटिटी में हम लोग सैम मानेकशॉ की पर्सनल फैमिली लाइफ देखते हैं। बाकी की जितनी भी पूरी फिल्म है वो एक हिस्ट्री लेसन है। दोस्तों इंडिपेंडेंस से पहले जापानीज से वॉर होता है, ड्यूरिंग पार्टीशन क्या हाल है वो एक सोल्जर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। और दोस्तों इंडिपेंडेंस के बाद मल्टीपल वॉर्स देखने को मिलते हैं, वो भी पाकिस्तान के साथ। ये सारी चीजों को हम लोग लिटरली सैम के साथ ही देखते हैं। अगर वो किसी वॉर के पार्ट नहीं है तो वो अपने को दिखाएंगे भी नहीं, उनकी सिर्फ रेडियो आवाज आ जाएगी कि हो गया। सेकेंड हाफ की मूवी अच्छा है, became even more engaging. जो हमने बात किए थे इंदिरा गांधी के बारे में, और मूवी बिल्ड कर करके कर करके पिक होती है 1971 वॉर पे और उसके बाद खत्म। बस दोस्तों प्रॉब्लम इतनी रह गई ना कि फर्स्ट हाफ उस लेवल तक इंगेज नहीं कर पाया और पहले 60-70 मिनट के अंदर ऐसे कुछ सीन्स आते हैं जिनको या तो कॉन्टेक्स्ट कर देना चाहिए या फिर कुछ नमक छिड़क कर उसको इंटरेस्टिंग कर देना चाहिए। मेघना गुलजार जो कि मूवी की डायरेक्टर है, उन्होंने तलवार और राजी जैसी मूवीज बनाई है, तो शी is capable. But दोस्तों इस मूवी के साथ फेल टू हिट भी थोड़ा साइड में है, लेकिन जो चीज एकदम राइट है वो हिट करती है ऑन टारगेट vicky kaushal। दोस्तों थोड़ा बहुत आयरॉनिक भी है ना कि एक ही संजू और कमली दोनों की पिक्चर ये आ रही है और दोनों कितना बेहतरीन काम किया है। दोस्तों जब sam bahadur का टीजर ट्रेलर आया था तो एक्शन मुझे उतना सूट नहीं कर रहा था, लेकिन जो मूवी के अंदर दिखाया ही कंप्लीटली डिसअपेयर। और दोस्तों जब आप मूवी को देखेंगे तो आप बिल्कुल ही भूल जाएंगे कि आप vicky kaushal को देख रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। बाकी आप बताना एनिमल का किरदार या sam bahadur का ये किरदार किसने धूम मचाई है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो दोस्तों वीडियो आप लोगों को उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में जो भी आप, अ, रह गया है, जो आपको रिव्यू में नहीं बताया, वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना एंड एक लाइक जरूर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों, ताकि इसी तरह का वीडियो आपके नोटिफिकेशन में देखने को मिलते रहे। तो मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।